आज आपन बटर यूज कुरून वैनिला स्पॉंज केक बढ़ोना रहूँ अप्याल वैनिला स्पॉंज केक बढ़ोने साथी साहित्ते लगना रहें एक कप मैदा थ्री फोथ कप साखर लगना रहें एक टी स्पॉन बेकिंग पाउडर वन फोथ टी स्पॉन बेकिंग सोडा है अणि मीथे दोन टेबल स्पॉन मिल्क पाउडर गेतली है अणि या स्पॉन नी दोन टेबल स्पॉन तेल गेतलेले अपलेल वैनिलाइसेंस लागना रे और इथे मी शंबर ग्राम बटर गेतले ले और अजून अपलेल लागना रे विनेगार एक टीस्पून लागना रे और दूद अथा आपन सगले ड्राइ इंग्रीडियंट्स एक उत्रा करून गिविया में एक बाउल गेतलेले तेस अगर अपलेला गालून गेहेचे बाउल मदे माईदा गेतिये चमदेच अपलेला बेकिंग पाउडर डाकाईची ए बेकिंग सोडा मिल्क पाउडर मिल्क पाउडर चेलाम सराथ अथाद तेस एक उन गेचे गालून गेतले आपले बेकिंग पाउडर बेकिंग पाउडर वेवस्थीत मिक्सुन जाते यह मदे मिल्क पाउडर चेस लम से तश्चेस टाकून देती यह मदे अपले लात बटर गेचे में साधरन शंबर ग्राम बटर गेत लेले अपले लो फेटून गेचे तश्चा मदे अपले लात सक्खर आड कराईची यह अपले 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 थोड़ो थोड़ो दूद आड कराईचे अपले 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 अपल थोड़ा थोड़ा मैदा आड़ कराई से दोन पार्ट मैदा आड़ के लाएमी आड़ कर दोन पार्ट मैदा आड़ के लाएमे एक दस दूद नहीं ठाकर से थोड़ो थोड़ो आड़ कराई से बैटर ची कंसिस्टन्सी अपला लाशी हविये याच्यमादे अपला लाता विनेगार आड़ कराई से याच्यमादल आड़ कर से तान आड़ कर दोन पार्ट मैदाव याच्यमादल आड़ कर दोन पार्ट मैदाव बैटर वेवा स्थीर मिक्स करूंगे इचे इत्या में एक स्क्वेर आकराचा केक्टीन गेतलेलें ताच्छा में एक बटर पेपर टखिलेलें ताच्छा गोदर अपलेले थोड़ से केक्टीन गेतलें बटर के ओईल लाउन गेतलें थोड़ से ताच्छा मोड़े अपला केक छाण नेकतो चुटकद नहीं अपली कड़ाई प्रिहिट करेला थेवलेली एं अपली कड़ाई प्रिहिट जालेली एं केरफूली जाकर कड़ाईचे गरम जालेलासे यह अच्छा मदे अप्तापलिल केक्टीन थेवाईसे गास्ची फ्लेम मेडियम कराईचिये अड़ी आठता शन अंतर अपलेला केक्ट चेक कराईचे कली निगाली अपला केक्क डेडी जालेलासे कियाम आपला केक्टी स्पॉंजी चान जालेलासे चान बेग जाले पपट दू हीपा कुपा स्पॉंजी जाले है हाँ के खायला खूप टेस्टी लगतो हुआ है